दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Joseph Addison का एक ऐसे डिस्कस करेंगे जिसका नाम है ऑन पॉपुलर सुपरस्टिशंस। मतलब जो अंधविश्वास होते हैं उनके ऊपर एक कमाल का ऐसे लिखा है। यहाँ पर आपको थोड़ी हंसी आ सकती है इस ऐसे को सुनते सुनते। ये बहुत ही फनी टाइप का ऐसे है, जो लोग अंधविश्वास में मानते हैं उनके लिए लिखा है ये ऐसे। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूँ इस वीडियो के एंड में। कल शाम की बात है, हमारे एक जान पहचान के थे जानकार, उनके यहाँ मैं घर गया उनके डिनर करने। रात का वक्त था। वहाँ जब पहुँचा तो उन लोगों की शक्लें देखी मैंने, सबके चेहरे उतरे हुए थे। मैंने पूछा, भाई क्या हुआ? मेरे दोस्त से पूछा। उन लोगों ने मुझे बताया कि उनकी वाइफ ने, यानी हमारी भाभी ने, कोई बुरा सपना देखा है रात को, जिसकी वजह से एक दो दिनों में ज़रूर इस फैमिली के साथ में कुछ बहुत बुरा होने वाला है। तभी वहाँ पर वो भाभी आ गई जिन्होंने सपना देखा था, उनका भी चेहरा उतरा हुआ। अगर मुझे मेरा दोस्त ना बताता कि बात ऐसी है तो शायद मैं भाभी को देखकर कभी समझ ही नहीं पाता कि ये इतनी उखड़ी उखड़ी क्यों है। एक पल को उन भाभी ने मेरा चेहरा देखा, एक बार फिर से ठीक से देखा, अचानक अपने पति को पास जाकर बोली, सुनो जी, मैंने तो सपने में इनका चेहरा भी देखा था। इतने में एक बच्चा बोला घर का कि मम्मी मुझे थर्सडे को जाना है, टीचर ने बोला है। तो उसकी माँ बोली, बेटा थर्सडे को नहीं जाना, अच्छा दिन नहीं होता, फ्राइडे को जाना। मैं बैठा सोचने लगा कि हफ्ते में कोई ना कोई दिन कोई ना कोई प्रॉब्लम तो क्रिएट होती रहती है। अगर मान लो एक दिन दुनिया काम ना करे, जैसे लोग बोलते हैं कि मंगलवार के दिन लेन देन नहीं करना चाहिए, अगर पूरी दुनिया इस विचार को माने तो मैं दावा करता हूँ, लिख के देता हूँ, पूरी दुनिया की इकोनॉमी मंगलवार के दिन डूब जाएगी। मैं ये सब सोच ही रहा था, अपने ख्यालों में खोया हुआ था कि अचानक उन भाभी ने मुझे बोला, भाई साहब थोड़ा चाकू की नोक पर मुझे नमक पास कर दोगे? मैं हड़बड़ा गया, जल्दी जल्दी नमक देने लगा, तभी अचानक थोड़ा सा नमक नीचे गिर गया। वो भाभी डर कर बोली, अरे ये तो आपकी तरफ गिरा है। अब मेरा दिमाग एकदम ब्लैंक, क्योंकि उस घर में बैठा हर आदमी, हर बच्चा, हर बूढ़ा मुझे हैरत भरी नज़रों से घूर रहा था। उन सबको मुझे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे उन्हें मेरी चिंता थी कि अब मेरा क्या होगा।
लगता है अब सब बर्बाद हो गया, सब खत्म हो गया, पैक करो अपने बैग्स। इतने में भाभी मेरे दोस्त से कहती है कि सुनो जी, जब बुराई चल रही होती है तो एक के बाद एक आती जाती है। मैं समझ नहीं पाया, क्या वो मुझे मनहूस कहना चाह रही थी? क्योंकि सुनने में तो ऐसा ही लग रहा था। मुझे बुरा उस औरत के लिए नहीं लग रहा था। मैं क्यों मानूं, कौन लगती हो मेरी? मुझे बुरा अपने लिए भी नहीं लग रहा था। अरे भाई मेरा क्या है, मैं तो चला जाऊंगा यहां से। मुझे बुरा उन लोगों के लिए भी नहीं लग रहा था, वो भी मेरे कुछ नहीं लगते थे। मुझे बुरा लग रहा था अपने बेचारे दोस्त के लिए जो मुंह खोलकर अपनी पत्नी की बकवास सुन रहा था और जवाब में अपनी मुंडी हिला रहा था। अबे साले। फिर भाभी घर में मौजूद किसी बच्चे से कहती है, शायद उनका ही होगा, कि चुन्नू तुझे याद है पिछली बार नमक गिर गया था तो क्या हुआ था? हमारे कबूतरों का पिंजरा भी गिर गया था, अलमानजा में लड़ाई भी शुरू हो गई थी। चुन्नू बोला, हाँ मम्मी सही बोल रहे हो। आप क्या मानोगे, वो चुन्नू जो कल पैदा हुआ है वो भी मुझे घूर रहा था कि अंकल नमक गिरा दिया आपने, अब देखो आप गए। मैं क्या करता, प्लेट में जो रखा था जल्दी जल्दी खाया, प्लेट में जो चाकू चम्मच था वो क्रॉस में रख दिया गलती से, गलती से। भाभी ने मुझे देख लिया, मैंने भी देख लिया, भाभी ने मुझे देख लिया। वो इशारे में बोली अलग अलग करके रख दो क्योंकि ये अपशगुन होता है। सारे के सारे मुझे मनहूस की नज़रों से देख रहे थे, जबकि मैंने तो कुछ किया ही नहीं था। मैं तो जल्दी जल्दी अपना सामान उठाया और निकल गया उस घर से। घर आके जब आराम से सोचा इस बारे में कि वैसे इंसान की ज़िंदगी में दुख और तकलीफ़ें कम है जो ऐसी मनगढ़ंत कहानियाँ बनाकर वो और दुखी होता रहता है। ऐसी बातों में विश्वास करने वालों की कमी नहीं है संसार में। आपको हर दूसरा इंसान हाथों और गले में तरह तरह के तामझाम पहने मिलेगा। साफ सी बात है, आपके पास में बैठने वाला इंसान भी इन चीज़ों पर विश्वास करता है। रात में टूटता हुआ तारा देख ले या रात में उल्लू की आवाज़ सुन ले, ऐसे इंसानों की नींदें हराम हो जाती है। गली में रात को चोर घुस जाएगा चलेगा, लेकिन रात में कुत्ता नहीं रोना चाहिए, अब शगुन होता है। चाबी मत बजा, पैर मत हिला, कैंची मत चला, अगर इतनी बकवास चीज़ों को आप लड़ाइयों से जोड़कर देखते हो ना, तो आप अंदाज़ा लगा लो कि हमारी सोच का स्तर नीचे कितना गिर चुका है। अब आपको एक और किस्सा सुनाता हूँ। एक दिन एक असेंबली में जब मैं बैठा था तो सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, सब में बातें शातें हो रही थी, शोरगुल का माहौल था। तभी अचानक तभी अचानक एक बूढ़ी औरत थी जिसको कहाँ से ये दिख गया कि हम लोग वहाँ पर तेरह लोग बैठे थे। ओ my God, तेरह जने एक साथ। सबके चेहरे सहम गए, रूहें कांप गई। कुछ लोग तो इस हद तक डर गए कि उठकर अपना कमरा छोड़कर, उस कमरे को छोड़कर जाना चाहते थे। तभी वहाँ पर मौजूद किसी ने बोला, साइलेंस साइलेंस, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, हमारे साथ एक ऐसी लेडी बैठी है जो प्रेग्नेंट है, यानी हम लोग चौदह जने, चिंता ना करें, हम लोग सब सेफ हैं। ऐसे लोग जो इन सब बातों पर मानते हैं वो समाज को सिर्फ परेशान करने का काम करते हैं कि अगर हम इन चीज़ों पर मानते हैं तो तुम भी मानो। एक आंटी थी जिनको मैं जानता हूँ, वो भविष्यवाणी करती थी। इन लोगों की वजह से आप ऐसे काम करने लगते हो जिनको करने के बारे में आप कभी सोच भी नहीं सकते। और जो पढ़े लिखे होते हैं वो सोचते हैं इन बकवास बातों को रीजनिंग की मदद से ख़त्म किया जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो बेवकूफ़ लोग होते हैं इन चीज़ों को मल्टीप्लाई करते रहते हैं। इसलिए राइटर हमें सलाह देते हैं, कहते हैं कि एक काम करो, तुम तो बस उस पर मानो जिसने हमें बनाया है, जिसको हमारी मौत और ज़िंदगी के बारे में पता है, बस उस पर सब कुछ छोड़ दो, इन सब बातों को मत मानो जैसा मैं करता हूँ। तो इस तरह से ये ऐसे ख़त्म होता है। आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा इससे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये ऐसे समझ में आया होगा। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।